Nilanjan News में आपका स्वागत है। पिछले 36 दिनों से एक अबूझ पहेली बन गई हनीप्रीत आखिरकार आज सामने आ गई है। दरअसल हनीप्रीत ने एक न्यूज चैनल पर Exclucive Interview दिया है, जिसमें उसने खुद को और राम रहीम को निर्दोष करार दिया है। इस पूरे मामले में पुलिस की नाकामी खुलकर सामने आई है। जिस हनीप्रीत को पंजाब और हरियाणा समेत कई और राज्यों की पुलिस तलाश कर रही थी, उस हनीप्रीत ने न्यूज चैनल पर Interview देकर सारी सुरक्षा एजेंसियों को ठेंगा दिखा दिया है। गुरमीत राम रहीम की कथित बेटी हनीप्रीत के करीबियों ने दावा किया है कि वो पंचकुला पुलिस के सामने सरेंडर करेगी। बता दें कि वो एक महीने से ज्यादा समय से फरार चल रही है। कुछ दिनों पहले हनीप्रीत ने दिल्ली हाईकोर्ट में अग्रिम जमानत याचिका दी थी। हालांकि दिल्ली हाईकोर्ट ने हनीप्रीत की याचिका खारिज करते हुए कहा था कि उसे पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में याचिका देनी चाहिए। इससे पहले हनीप्रीत आखिरी बार 25 अगस्त को रोहतक में दिखी थी। 25 अगस्त को गुरमीत राम रहीम को पंचकुला की विशेष सीबीआई कोर्ट ने दोषी करार दिया था और उसे रोहतक की सुनारिया जेल भेज दिया था। पंचकुला से हनीप्रीत भी उसके साथ ही हेलीकॉप्टर में रोहतक गई थी। उसके बाद हनीप्रीत को एक गाड़ी में रोहतक से निकलते हुए देखा गया था। इसके बाद वो कहाँ थी, इसका कोई अता पता नहीं चल पाया था।